नमस्कार दोस्तों भारत एक सोच देख रहा है आप दोस्तों मायावती ने बीस्पी ने अपनी अगली लिस्ट भी जारी कर दी है और उसमें भी कई नामों का एलान कर दिया है जी हां बीस्पी की ओर से एक दिन में दो-दो लिस्ट जारी की गई है पहली लिस्ट जारी की ग भरोसर जताया है जो कि चुनावी ताल ठोकते हुए दिखाई देंगे लोगसभा का चुनाव बीएसपी के टिकेट पर लड़ते हुए दिखाई देंगे एक एक करके हम आपको नाम बताने जा रहे हैं सबसे पहले इलाबाद लोगसभा सीट पर किसको उतारा है मायावती ने रमेश सिंग पटेल को उतारा है जिया जो लिस्ट दोस्तों जारी की गई है वो बहुजन समाज पार्टी के लेटर पर जारी की गई है और प्रेस विग्यप्ति लिखा हुआ है बीएसपी की बारवी सूची ये लिखा हुआ है और लिखा हुआ है विशे बहुजन समाज उत्तरप्रदेश में लोकसभा के उमिद्वार तैक कर दिये गए है जो की इस प्रकार है वो लिस्ट में आपको पढ़के बताने जा रहा हूँ इस लिस्ट में किसके किसके नाम है पहला नाम इलाबाद लोकसभा शुतर से उतारा गया है रमेश सिंग पटेल को यहां पर इल श्रावस्ती लोकसभा सीट पर मायावती ने मुईनुदिन एहमद खान और फाहाजी ददन खान को उतार दिया है श्रावस्ती से ब्यस्पी ने मायावती ने तीसरा नाम कौन सा आता है दोस्तों भदोही लोकसभा सीट बदोही लोकसभा सीट से हरिशंकर सिंग और दादा चुनाव लड़ रहे हैं और प्रधान मंतुरी नरेंद्र मोदी के सामने ब्यस्पी सुप्रेमों मायवती ने अताहर जमाल लारी को उता रहा है जी हां अताहर जमाल लारी जो की अब प्रधान मंतुरी नरेंद्र मोदी के खिलाफ ब्यस्पी के टिकेट पर चुनाव लड़त तो ये पांच नाम हमारे सामने हैं मायावती ने अपने प्रत्याश्यू का एलान किया है और इस लिस्ट में पांच नाम आ गए हैं लाबाद से रमेश सिंग पटेल, श्रावस्ती से मुईनो दिन एहमत खान और फाजी दद्दन खान, बदोई की अगर हम बात करते हैं तो अ उमिद्वार तैक कर दिये गए हैं जो कि इस प्रकार है गैंसरी बल्राम पुर्जिला है वहाँ पर मुहम्मद हारिस खान को उमिद्वार तैक किया गया है दोस्तों दो सीटे ऐसी हैं जहां पर ये दोनों लिस्ट जो इससे पहले आई थी वो भी हमने आपको बता रहें ल ही 520 के आसपाष है और मायावती ने यहांसे रामब उमिद्वार दे दिया है और इसके साथ ही साथ दोस्तो आओ आजमगण की बात करें तो प्रत्याशि बदल दिया hem्यम पहले वहापर राजभर समास से प्रत्याशी उतारा गया था मायावती की तरफ से उसके बाद मुस्लिम प्रत्याशी उतार दिया गया है तीसरी बार ऐसा हो रहा है जब मायावती ने आजमगर्ड लोग सबस्कीट से अपना प्रत्याशी बदला है जी यहां दोस्तों अब हम आपको बताने जो रहे हैं आज मुस्लिम प्रत्याशी दिया मायावती ने शबीहा अंसारी जिनको मुस्लिम प्रत्याशी घोशित किया था और उसके बाद अब जाकर शबीहा अंसारी का टिकट काट दिया है और अब मशूद एहमत को टिकट दिया गया है मायावती की तरफ से तो मुस्लिम प्रत्याशी यह पर उतार कर खेल बिगारने की कोशिश जरूर की जा रही है एक तरफ आजमगर्ण में दिनेशलाल यादों नी रहुआ हैं दूसरी तरफ आजमगर्ण में धर्मेंद्र यादों हैं जो कि उप्चुनाओ लड़े थे और एक बार फिर से अकले शादों ने समाजवादी टिकेट बदले गए हैं आजमगर्ण लोगसभा सीट पर मायावती की तरफ से फिलाल ये लिस्ट हमारे सामने हैं बारवी सुची हमारे सामने हैं कितने जिताव प्रत्याशी हैं कौन कितना दमदार है इन सीटों पर इसका विश्लेशान इसका आकलन आप भी जरूर कीज़ हुएगा दोस्तों हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा ये पाच लोगसभा सीटे जो बारवी लिस्ट में सामने आए हैं इलहाबाश रावस्ती बदोही वारारसी बास गाउं यहाँ पर जो प्रत्याशी उतारे गए हैं कितने दमदार कितने जिताव प्रत्याशी हैं मायावती के कमेंट करके दोस्तों जरूर बताएगा बहुत शुक्रिया